अलिगर्ड में दिया अलिगर्ड फ्लोट मर्चिंट इसूसीशन की ओर सी वार्शिक अधिवेशन का आईजन प्रामघाट रोड इस्थीद पराग रस्टोरेंट में किया गया जिसका शिबारम सांसत सतीश गौतम एवं संगठन की पदाधिकारियों ने दीब जलागर किया हर्वर्ड का वार्शिक अधिवेशन है इसमें पूरे वर्ष में जो हमारा लेखा जोखा और हमारी पूरी कारे वाही होती है वह यहां प्रेस्तूत की जाती है इसमें व्यापारियों की कुछ और समस्यां होती हैं उसका भी हम लोग डिसकसन करते हैं आज माननी हैं सांसत म के वाहुदे हमारी कार्यकरम में उक्स्तित हुए कि हमने हमारी कुछ समच्य में उंको दिया है जिसमें हमने लोग सभांपर नहीं जाने भ्रहमद की विवस्ता के निये उनसे कहा है हम चाहते हैं कि हमारी भी पिएम ते मुदी जी से हो गई है कि textile textile के लिए गवर्मेंट ने कोई भी सहयोग नहीं मिल रहा है इसकी वज़ाद से रेढकल काम बढ़ता जा रहा हो और हमारा हम कपड़े का काम हमारा काम होता जा जा रहा है इसके लिए कुछ प्रोत्साहन को द esther क्लें यह हम हमारी निसे मांगें कुछ एक ईग्यापन हमने मेर के लिए भी दिया है और मेर साब से भी हमने हमारी मेर साब से भी चाहर की आतिक्रमर्थ और मुखे सहर रेल्वोडंगी नालियों में जल भरा और सबसे बड़ी समस्य हमारी स्मार्ड सिटी के तहद जो कारेक्रम हो रहा है जो स्मार्ट सिटी बन रहा है वो रामघाट रोट सिबिल लाइन्स की तरफ हो रहा है पराने सहर की तरफ कोई भी डवलपमेंट नहीं हो रहा है तो हमारा यह है कि पराने सहर का भी सौंधरिकरन कराया जाए बाज़ारों में दूर दूर तक हमने इसमें मांग की गई है और एक सफसर बड़ी समस्य यह हरे रंग की जो गाड़ियां कूड़ा लेने के लिए आ रहे हैं वो हमारे व्यापारियों से हमारे घरों से पचास-पचास रुपे और सौसर रुपे की मांग कर रही है तो हम यह जानना चाहते हैं यह नगर नगम के द्वारा अच्विकरत है या यह अपनी मनमानी कर रहे है धन्यवाद मेरा नम मैं डॉक्टर संजय सिंगल मैं संदक शक्षक हूं है जो ग्यापन दिया है साइंसंज परहन के लिए अभी सांसेंजी ने हमें आश्योशन दिया है अब कितनी समस्यावा सबादान होता है यह आने वाले वहुशी की बात है